CONGRESS को दोष दे दें, आप हम जैसे परिवारों को दोष दे दें, आप अंग्रेज़ों को दोष दे दें, आज तो आप ही जिम्मेदार हो। modi जी जिम्मेदार है अगर रुपया धड़ाम से गिर रहा है, modi जी जिम्मेदार हैं अगर बेरोजगारी बढ़ रही है। कि अंतर्जातीय विवाह होना चाहिए, सरकार की नीति पॉलिसी होनी चाहिए कि ऐसे लोगों को जो अपने जाति के बंधन को तोड़ करके रिश्ते बनाते हैं, ऐसे लोगों को मजबूत किया जाए। आज कोई कह पा रहा है इस बात? तो ये सारी धारणाएं बनाई जाती हैं, इस चक्रव्यूह से बाहर निकलना पड़ेगा, जनता ही निकलेगी। जनता ये इंतजार ना करे कि कोई नेता सड़क पे आएगा और वो हमें दिशा देगा, हमें बताएगा क्या करना है, जनता खुद सक्षम है। लेकिन आज जो गाय मर रही हैं, लाखों गाय इसमें ग्रसित हैं, उसकी खबर कहीं मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं आई। निर्मला सीतारमन जी को ये जवाब देना चाहिए कि क्या भारतीय रुपये का क्या मूल भाव वो चाहती हैं।
भारत में सबसे तेज तरार पढ़े लिखे और किसानों के इकोनॉमी के बारे में, उनके आर्थिक हालात के बारे में जानने समझने वाले JAYANT CHAUDHARY मेरे साथ। एक टैग लगा दिया गया है, किसान नेता हैं ये, चूंकि किसान परिवार से आते हैं। ऐसे दौर में जब राजनीति में किसानों की बात ही नहीं हो रही है, चौधरी चरण सिंह हो या देवीलाल हो, ये तमाम लोग थे जो किसान नेता थे, लेकिन आज का जो किसान है उसका क्या होगा। और JAYANT CHAUDHARY संसद में और सड़क पर लगातार किसानों की बात करते हैं। और सबसे खास बात है कि आर्थिक मामलों के जानकार हैं, इकोनॉमिस्ट भी है, विदेश में इनकी पढ़ाई लिखाई हुई है। और सबसे ज़्यादा सोचिए, इस देश के टेलीविज़न डिबेट में अभी आर्थिक मुद्दा छाया हुआ है, डॉलर पर बात हो रही है। JAYANT CHAUDHARY कैसे सोचते हैं आप? इनके लगातार ट्वीट्स को आप फॉलो कीजिएगा। इंटरनेशनल जो इकोनॉमिक्स का मामला हो, इंटरनेशनल फाइनेंशियल एक्सपर्टीज हो, उस पर बात करते हैं। क्या निर्मला सीतारमन तो कह रही हैं कि डॉलर मजबूत हो रहा है, रुपया का कोई लेना देना नहीं इससे, क्या नुकसान होगा इससे भारत की इकोनॉमी को और बिजनेस को?
देखिए, ग्लोबलाइज्ड इकोनॉमी है, ये बात सही है कि रुपये को आप आइसोलेशन में नहीं देख, देख सकते। World wide basket of currencies में आप रुपये की स्थिति को देखेंगे, लेकिन फिर हमारी भारत की सरकार और सेंट्रल बैंक का क्या काम है? सब देश के सेंट्रल बैंक्स इसी प्रयास में जुटे हैं कि अपने करेंसी को स्टेबलाइज कराएं, अपने करेंसी का भाव इतना ना गिरने दें, क्योंकि अल्टीमेटली जो कंट्रीज़ इंपोर्ट ज़्यादा करती हैं और देश भारत उसमें है, हमारा इंपोर्ट बिल ज़्यादा है और ट्रेड डेफिसिट में चल रहा है, भारी डेफिसिट में है, तो इसलिए हमारा इंटरेस्ट ये होना चाहिए कि रुपया ज़्यादा ना बढ़े। अब हो क्या रहा है, पहले जब रुपया सॉरी मतलब डॉलर ज़्यादा ना बढ़े रुपये के बनस्पत, शुरुआत में जब रुपया गिरने लगा तो इन्होंने ये कहा, तर्क दिया कि इससे हमें देश को फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि जो हमारी एक्सपोर्टिंग इकोनॉमी है, जो एक्सपोर्ट सेक्टर है, उसके ग्रोथ पोटेंशियल की नई संभावनाएं बन जाएंगी।
आप देख रहे हैं कि एक्सपोर्ट भी जो बढ़ोतरी एक्सपोर्ट में होनी चाहिए नहीं हो पा रही। मार्केट में विभिन्न कमोडिटीज़ में जो हमारा मार्केट शेयर था भारत के प्रोडक्ट्स का, मेक इन इंडिया कैंपेन चलाया, सारी चीज़ दावे किए, लेकिन वहाँ का किसी भी गारमेंट से लेकर किसी भी एग्री कमोडिटी में भी आप देखेंगे भारत का शेयर नहीं बढ़ रहा। तो एक बड़ा एक अजीब सी स्थिति बन गई कि जो लोग आज जिम्मेदार हैं वो कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेना चाहते। modi जी के भाषण जब वो विपक्ष में थे, आप देखिए, गौर कीजिए क्या क्या दावे वो करते थे, क्या क्या बातें वो कहते थे। कहते थे प्रधानमंत्री जी का, क्योंकि वो इकोनॉमिस्ट मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री उस समय थे, वो कहते थे कि इनको इकोनॉमिक्स की जानकारी नहीं है और ये देश की गरिमा गिर रही है, रुपया नहीं गिर रहा है। आज ये लोग बिल्कुल मौन हैं। नया नया कीर्तिमान स्थापित कर दिया रुपये ने। तो इसमें निर्मला सीतारमन जी को ये जवाब देना चाहिए कि क्या भारतीय रुपये का क्या मूल भाव वो चाहती हैं? सौ रुपये, एक सौ बीस रुपये, डेढ़ सौ रुपये तक वो ले जाना चाहती हैं, या उसे वो पचहत्तर पे रोकना चाहती थी और फेल हो गई?
स्मॉल इंडस्ट्री वालों को इसका इम्पैक्ट होगा, जो जो जिनका माल आजकल जो विदेशों से माल आता है उन पर बहुत फर्क पड़ेगा।
बिल्कुल, हम तो इम्पोर्ट कर रहे हैं, जो भी असेंबली का काम कर रहे हैं, क्योंकि आप एमएसएमई की बात कर रहे हो, मोस्टली सारी चीज़ वो खुद मैन्युफैक्चर नहीं करते, वो सोर्स कर रहे हैं और असेंबल करते हैं।
असेंबल करते हैं।
और चाइना से हमारा ट्रेड लगातार बढ़ता जा रहा है। आप चाइना से जो है कुछ ऐप बैन कर देंगे, लेकिन वास्तविक स्थिति ये है कि चाइना से जो हमारा ट्रेड इम्बैलेंस है वो modi जी के समय, जब से modi जी आए हैं, लगातार बढ़ता जा रहा है।
ये इकोनॉमिक क्राइसिस की बात कही जा रही है, आईएमएफ ने कहा है, वर्ल्ड बैंक ने कहा है, और यहाँ भी कहा जा रहा है कि क्या लगता है फिर से किसानों के ऊपर जिम्मेदारी हो, क्योंकि भारत की अर्थव्यवस्था किसानों के ऊपर निर्भर है।
हम ज़्यादा इम्पोर्ट कर रहे हैं। ये कैपिटल फॉर्मेशन गिर रहा है, जिस तरह का इन्वेस्टमेंट होना चाहिए एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इंडस्ट्रीज़ में वो नहीं हो पा रहा है। लोगों की सेविंग्स के अब वो मायने नहीं है, बचत कोई परिवार हाउस होल्ड नहीं कर पा रहा जिस तरह से उनको करने की ज़रूरत होनी चाहिए। और अनएम्प्लॉयमेंट की स्थिति आप देख ही रहे हैं कि क्या हालत है। कोई भर्ती निकलती है सौ लोगों की, उसमें दस लाख लोग भर्ती होना चाहते हैं। ये सब प्रमाण है कि नीचे कुछ चीज़ें ठीक नहीं हैं। जो स्टॉक मार्केट है वो अलग बैरोमीटर है, क्योंकि वहाँ 200-300 टॉप इंडस्ट्रीज़ है, वो अपना मार्केट शेयर बढ़ा रहे हैं, उनका वर्चस्व बढ़ रहा है। अब 200-300 औद्योगिक औद्योगिक घरानों को आप हटा देंगे और उनको हटा करके आप भारत की अर्थव्यवस्था पे अगर गौर फरमाएंगे तो आप ये पाएंगे कि स्थिति चरमरा रही है। जो हालात बांग्लादेश में हाल में आपने देखे, जो हालात पाकिस्तान में आपने हाल में देखे, करंट अकाउंट डेफिसिट को देखते हुए, भारत की करेंसी को देखते हुए, भारत के डॉलर रिजर्व्स जिस तरह से स्पीड से गिर रहे हैं उनको देखते हुए ऐसा लगता है कि कहीं वो दिन ना देखने पड़ जाएं जब हमने पहले देखे थे और हमने आ, सोना भी भारत का जो है नीलाम हुआ था।
भारत के बारे में कहा जा रहा है कि ये फार्मिंग कंट्री है, खाने की दिक्कत नहीं होगी चूंकि किसान उपजा रहे हैं। वही किसान आंदोलन लंबे समय चला, लोग लहसुन एक रुपये बेच रहे हैं, दूध बहा रहे हैं, सब्जियां खराब हो रही है, क्या लग रहा है? चारों तरफ से नुकसान ही है। क्या आप लोग अपोजिशन के तौर पे इस सब मुद्दों को मुद्दा नहीं बना पा रहे हैं या टीवी अखबार की वजह से आप लोग मजबूर हैं?
हॉर्टिकल्चर वैसे भी थोड़ा स्टेबल नहीं रहता है। उस हॉर्टिकल्चर से अलग आप देखें, गेहूं और धान को ही आप देख लें क्या स्थिति है। इस बार धान के फसल में भारी नुकसान है, क्योंकि जिस तरह अभी अभी हाल में बारिश हुई है तो आपने देखा कि देश ने आनन फानन में गेहूं के एक्सपोर्ट पर निर्यात लगाया। क्यों लगाया? क्योंकि प्रोडक्शन डाउन था। और अब धान के एक्सपोर्ट पे भी विभिन्न तरह के उन्होंने प्रतिबंध लगाए हैं। इसलिए लगाए हैं क्योंकि जो आज हमारी जो भंडारण जितना होता था, जो स्टॉक है, वो लगातार घट गया है। और ये भी हो सकता है कि हम मेन जो फूड ग्रेन है उसमें भी एक डेफिसिट की स्थिति ना पैदा हो जाए।
लेकिन ये पॉलिटिकल इशू है भारत में, विपक्ष इस सब मुद्दों को उठा नहीं रहा है। जयंत जी, आप संसद में बोलते हैं, सड़क पर इन सब किसानों का तो कोई मसला ही नहीं आ रहा है, किसान के बारे में कोई बात नहीं कर रहा है। सबसे बड़ा इकोनॉमी का आधार है किसान, रोजी रोटी का मसला है, किसानों की स्थिति खराब है, राजनीति लगातार जो है वो बदले की भावना से और टीवी और अखबार के आसपास घूम रही है। ऐसे में कैसे आप लोग इस लड़ाई को लड़ पाएंगे?
इसमें आप जैसा जो इंडिपेंडेंट मीडिया है जो ऐसे इश्यूज़ पे प्रकाश डाल सकता है, ऐसे मीडिया को मैं शुभकामनाएं देता हूं और आप और बुलंदी से इस बात को रखिए। किसान तो बोल रहे हैं, तराई तराई मच रही है, विपक्ष भी बोल रहा है, बस वो मीडिया, जैसा आपने कहा कि मीडिया अपनी डिबेट तय करता है कि आज शाम को आठ बजे नौ बजे किस बात पे हमें चर्चा करनी है। जब तक वहाँ पे चर्चा नहीं होगी कि किसान के क्या हालात हैं, लंपी डिजीज़ की चर्चा, गौ माता गौ माता ये चिल्लाते रहे और लोगों को, गरीब लोगों को घेर के मारते रहे हैं, उसकी खबर तो वहाँ गई है, लेकिन आज जो गाय मर रही हैं, लाखों गाय इसमें ग्रसित हैं, उसकी खबर कहीं मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं आई है। तो सच्चाई तो यह है कि सच्चाई देश के लोग जानते हैं, बस उन्हें जगाने की ज़रूरत है, उन्हें संगठित करने की ज़रूरत है, उनके अंदर आशा जगाने की ज़रूरत है और उसमें मीडिया का भी एक बहुत बड़ा रोल रहता है।
किसान कम्युनिटी के बच्चे सबसे ज़्यादा अनएम्प्लॉयड हैं, बेरोजगार हैं। कल देखिए सैंतीस लाख लोग बच्चों ने एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए फॉर्म भरा है। अब यूपी, आपके यूपी से है, क्या ये सब मुद्दा बना पाएंगे आप लोग, चूंकि अब नया सेशन भी आने वाला है दिसंबर में?
बेरोजगारी का मुद्दा रहेगा और जैसे आर्थिक तंगी बढ़ेगी, बेरोजगारी की स्थिति को लेकर और गंभीरताएं आएंगी, विपक्षी पार्टियां अपना जो जिम्मेदारी हमारी बनती है हम उसको निभाएंगे। लेकिन आपने ठीक कहा, जैसे अभी सैंतीस लाख तो यूपी में आपने देखे, इससे पहले अग्निवीर योजना जो बिल्कुल फेल योजना लोगों ने मानी, नौजवान सड़क पे आए, विरोध कर रहे थे, उसके बाद भी लेकिन जब भर्ती निकली तो लोग भर्ती में लोग आगे आए कि हमें क्या पता नौकरी मिल जाए। तो बहुत दुर्दशा है, हालत अच्छे नहीं है हालात।
एक पब्लिक परसेप्शन बन रहा है कि विपक्ष के नेता सब डरे हुए हैं इनकम टैक्स ईडी से।
ये परसेप्शन है, पब्लिक परसेप्शन बन गया है कि लोग बोल नहीं रहे इसलिए क्योंकि लोगों को, जनता को विपक्ष ने उनके हाल पर छोड़ दिया है, मरो जियो हमारी बला से, हम सेफ रहना चाहते हैं, ये परसेप्शन है।
एक काम नहीं, ऐसा नहीं। असल में परसेप्शन की क्या बात करो, परसेप्शन वॉर में तो प्रोपेगेंडा वॉर में BJP बहुत मजबूत रही है। उन्होंने चर्चा चला दी कि कोई विकल्प नहीं है। अब 130 करोड़ आदमियों में कोई ऐसा पढ़ा लिखा अच्छा समझदार किसान गरीब की बात रखने वाला नेता नहीं है क्या? भाई एक ही नेता बचेगा देश में और कोई काम नहीं कर रहा और या और किसी के अंदर क्षमता ही नहीं बची। तो ये सारी धारणाएं बनाई जाती हैं, इस चक्रव्यूह से बाहर निकलना पड़ेगा, जनता ही निकलेगी। जनता ये इंतजार न करे कि कोई नेता सड़क पे आएगा और वो हमें दिशा देगा, हमें बताएगा क्या करना है। जनता खुद सक्षम है और 130 करोड़ के लोगों में अपने आप विकल्प कई हैं और वो आगे आएंगे।
एक सोशल स्ट्रक्चर पर आप बहुत काम कर रहे हैं, चूँकि आपने दुनिया देखी है, आपके, आप, आपकी पढ़ाई लिखाई बाहर से हुई, आप किसान फैमिली से भी, एक सोशल स्ट्रक्चर पर आप काम कर रहे हैं, S C, S T, O B C, minority, general, तमाम गरीब और शोषित लोगों का, क्या यही एक विकल्प है जिस तरह की राजनीति हो रही है हिंदू मुस्लिम में?
मैं जो कुछ भी हूँ, I am a product of Chaudhary Charan Singh teachings, और आज मैं कुछ भी नहीं कर रहा। आप सोचिए उस समय, उस दौर में 40-50 साल पहले, आज किसी नेता में हिम्मत नहीं है बात कहने की, वो बात चौधरी चरण सिंह जी कह गए कि अंतर्जातीय विवाह होना चाहिए, सरकार की नीति पॉलिसी होनी चाहिए कि ऐसे लोगों को जो आ, अपने जाति के बंधन को तोड़ करके रिश्ते बनाते हैं, ऐसे लोगों को मजबूत किया जाए। आज कोई कह पा रहा है इस बात को? तो कई मायने में हमारी सोसाइटी पीछे जा रही है, आगे नहीं बढ़ पा रहे।
JAYANT जी, आप पावरफुल, आप पावरफुल कम्युनिटी से आते हैं, किसान कम्युनिटी से आते हैं, पावरफुल कम्युनिटी से आते हैं। चौधरी चरण सिंह साहब ने लालू यादव, रामविलास पासवान, शरद यादव जैसे नेताओं को बनाया जो सोशल जस्टिस की लड़ाई लड़े। आप अपनी भूमिका को कैसे डिफाइन करेंगे, क्योंकि आपकी वो सलाहियत है, आप उस कम्युनिटी से आते हैं जो कम से कम एस सी, एस टी और दूसरे किसान जातियों को प्रोटेक्ट भी कर सकता है पॉलिटिकली और सोशली।
हमारे लोग बड़ा दिल रखें और और लोगों को जोड़ने का और भरपूर प्रयास करें, सामाजिक समीकरण खड़ा करें, जिसके आधार पर इतनी बड़ी ताकत चौधरी चरण सिंह जी बने थे, वही आज भी हमारा आधार बन सकता है। और वो तब हुआ जब हमारे लोग उठ के कुर्सी देंगे, पगड़ी औरों को के सर पे बांधेंगे, उनका सम्मान करेंगे, उनका आदर करके आगे बढ़ाएंगे।
राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, यूपी, बिहार, इन सब राज्यों में किसान कम्युनिटीज़ के वोटर्स हैं और अगला चुनाव के चुनाव ठीक चुनाव के समय सरकार जो है वो सब सरकारें करती है, जिस तरह से किसान को मैनिपुलेट करती है, उसका क्या काट है? सबके अकाउंट में जब दो हज़ार रुपये जाने लगता है लोग पलटी मार जाते हैं।
लोग स्थायी समाधान भी तो चाहते हैं। अब जो चोट लगी है उस पर मरहम लगाओगे या जो रोग है उस रोग से जो ग्रसित लोग हैं उनको कोई रास्ता दिखाओगे? सवाल ये है। स्थायी समाधान, मैं नहीं कहता कि सारी समस्याओं का स्थायी समाधान होता है, लेकिन किसान की कोई सरकार आज नहीं बन रही जो किसान की बातों पे गंभीरता से विचार करे और समय रहते फैसले ले।
दो छोटे छोटे, हाँ
एमएसपी की बात उन्होंने कही थी आंदोलन खत्म करने के लिए।
हाँ,
आज कोई सरकार का प्रतिनिधि ही नहीं कह रहा कि एमएसपी क्यों नहीं मिल रही।
धान की फसल को नहीं मिला। तमाम एमएसपी सरकार घोषित करती है, एक एक फसल को उठा के देखेंगे, एक आध को आप छोड़ दें, जब कभी बड़ी तेज़ी आ गई तो उनको एमएसपी से ज़्यादा रेट कभी मिल गया या एमएसपी का भाव मिल गया। एमएसपी भी किसानों को नहीं मिल रही।
दो छोटे छोटे और सवाल है। जो सेकेंड जनरेशन लीडरशिप है उसके बारे में आरोप है कि वो लोग एसी बॉर्न है और घरों से नहीं निकलना चाहते हैं सड़कों पर, जैसे modi जी तीन सौ पैंसठ दिन चुनावी कैंपेन करते हैं।
modi जी तो खैर सोते ही नहीं हैं, हम तो चाहते हैं थोड़ा सो लें, चैन की नींद लें तो शायद अच्छे विचार आएंगे। क्यों <laughs> ऐसा नहीं है, हमारे हमारे जो वर्ग के लोग हैं, जो हमारे इसके पीढ़ी के जो लोग हैं, मैं देखता हूँ अच्छे लीडर्स हैं, समझदार हैं, दुनिया भी देखी है, देश की गलियाँ भी देख चुके हैं और देश की गलियों पे आ, क्या मिजाज है लोगों का वो भी समझते हैं। तो इन्हीं में से नया लीडरशिप पैदा होगा।
2024 के लिए जो पॉलिटिकल अलायंस की बात हो रही है, नीतीश कुमार ने कहा है कि जो हम प्रधानमंत्री नहीं बनना है हमें, लेकिन जो 2014 में आए हैं वो 2024 में नहीं आएंगे और वो तमाम पॉलिटिकल पार्टी से मिल रहे हैं, बियॉन्ड द आइडियोलॉजी, विपक्ष की यूनिटी की बात हो रही है, उसमें अपनी भूमिका क्या रहेगी?
ये बात बिल्कुल व्यवहारिक उन्होंने की। दस साल तो जनता ने दे दिए ना, अब दस साल बाद भी जो बात 2014 में वो कह गए थे, अगर आज दस साल बाद भी वो लागू नहीं कर पा रहे तो किसकी कमी है? आप CONGRESS को दोष दे दें, आप हम जैसे परिवारों को दोष दे दें, आप अंग्रेज़ों को दोष दे दें, आज तो आप ही जिम्मेदार हो। modi जी जिम्मेदार है अगर रुपया धड़ाम से गिर रहा है, modi जी जिम्मेदार है अगर बेरोजगारी बढ़ रही है, अगर देश में सामाजिक तनाव बढ़ रहा है, ताना बाना बिगड़ रहा है, राह चलते लोगों को मॉब मार देता है, किसी के जवाबदेही नहीं, उनके पार्टी के लोग नफरत भरी भाषण भाषण दे रहे हैं, तो जिम्मेदार कौन है? दस साल बाद तो जनता सोचेगी। इसलिए जो नीतीश जी ने कहा बिल्कुल सही कहा, हम लोग साथ मिलकर बात करेंगे और इस चीज़ को आगे बढ़ाएंगे।
आखिरी सवाल, टीवी और अखबार, ये दो बड़े लोग जानकार कहते हैं कि BJP आरएसएस के दो कार्यकर्ता है, एक टीवी और एक अखबार, और ये हर घर में है, इसकी क्या काट है विपक्ष के पास? CONGRESS ने तो तय कर लिया कि हम अपना सोशल मीडिया चला रहे हैं वो लोग, बाकी अपोजिशन पार्टियों के पास क्या काट है, क्योंकि कम्युनिकेशन नहीं है आप लोग के पास।
नहीं, हमारा सोशल मीडिया भी है। किसान आंदोलन किसने चलाया? आप क्या सोच रहे हैं सिर्फ मोर्चे पे जो पगड़ी वाले हमारे बुजुर्ग हमारे बड़े लोग बैठे थे वो ही चला रहे थे? नहीं, गांव में बैठ कर भी नौजवान उसको चला रहे थे। एक ताकत उन्होंने बनाई, ट्विटर पे ट्रेंड चलाया और अल्टीमेटली वो सोशल पावर के आगे ही सरकार झुकी है। तो हमारे लोग कम्युनिकेट करना जानते हैं, गांव में बड़े उन्होंने शिक्षा की हो, आज दुनिया उन्होंने देख ली है, लैंग्वेज को समझते हैं, कम्युनिकेशन के स्टाइल को जानते हैं। हमारा कार्यकर्ता भी इतना अच्छा है, मैं बता रहा हूँ, लोक दल का जो पुराना कार्यकर्ता आप उसको आज भी देख लोगे, वो मुझसे ज़्यादा मेहनत कर सकता है। BJP के कार्यकर्ता तो उससे कहीं बहुत पीछे है।
किस तरह से लोगों को जोड़ना है वो भी जानता है। बस उनको मोटिवेट करने की ज़रूरत है। हम मैन टू मैन मार्किंग करेंगे, छोटी जिम्मेदारियां अपने लोगों को देंगे, गली से गली लोगों को निकाल के, तभी हम मुकाबला कर पाएंगे।
शुक्रिया सर टाइम देने के लिए। तो ये JAYANT CHAUDHARY है।
Thank you, thank you.
मैं फिर कह रहा हूँ, अगर युवा नेताओं में आपको किसी से बात करनी तो JAYANT CHAUDHARY से बात कीजिए। सुलझे हुए नेता हैं और तमाम मुद्दों पर बारीक समझ रखते हैं। बस फर्क इतना है कि टीवी अखबार में ऐसे नेताओं के लिए अभी स्पेस नहीं है। नेशनल दस्तक की कोशिश होती है कि तमाम ऐसे नेताओं को से आपको रूबरू कराया जाए जो ग्राउंड पर, अ, देश के बारे में कैसे सोच रहे हैं। कैमरामैन आशीष के साथ shambhu kumar singh, national dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।